नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं RCN today. आइए जान लेते हैं अभी के latest update के बारे में। पहली अपडेट पंचायत सहायक भर्ती को लेकर है। वीडियो को पूरा देखने के पहले वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। पंचायत सहायक भर्ती पर लखनऊ उच्च न्यायालय ने स्टे दे दिया है और सचिव से जवाब तलब किया है। सवाल है कि सचिव के द्वारा जो जवाब लगाया जाएगा उस पर कोर्ट के द्वारा क्या फैसला सुनाया जाता है या देखने वाली बात होगी। जब तक जवाब नहीं जाता है तब तक भर्ती पर रोक लगा दिया गया है, स्टे दे दिया गया है। अब सचिव के द्वारा जो भी जवाब दिया जाएगा उसी के अनुसार आगे पंचायत सहायक भर्ती का भविष्य तय होगा। अगली खबर है Adarsh Achar sanhita को लेकर। इसके संबंध में कई ऐसे प्रतियोगी छात्र हैं, कई लोगों ने जानकारी मांगी, कई युवाओं ने, बेरोजगारों ने जानकारी मांगी, क्योंकि Adarsh Achar sanhita में भर्ती परीक्षाएं आयोजित होती हैं लेकिन पूरी नहीं हो पाती हैं, ज्वाइनिंग नहीं मिल पाती है, क्योंकि Adarsh Achar sanhita में ज्वाइनिंग नहीं दी जाती है। लोकसभा चुनाव में राज्य की भर्तियों में ज्वाइनिंग मिल जाती है, लेकिन विधानसभा चुनाव में जिस राज्य में विधानसभा चुनाव है उस राज्य के प्रतियोगी छात्रों को, चयनित अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग नहीं मिल पाती है। ऐसा प्रायः देखा गया है, अधिकारी कर्मचारी चुनाव में व्यस्त रहते हैं। कई लोगों के द्वारा जानकारी मांगी गई कि Adarsh Achar sanhita कब लागू होगी। आपको मैं बता दूं, जिस दिन तिथि की घोषणा की जाती है उसी समय Adarsh Achar sanhita लागू हो जाती है। मुझे जो जानकारी मिली है कि जनवरी माह में Adarsh Achar sanhita लागू हो जाएगी। अब जो भी भर्ती परीक्षाएं प्रस्तावित है, अगर दिसंबर माह तक कंप्लीट करा लिया गया या 15 जनवरी के पहले कंप्लीट करा लिया गया और ज्वाइनिंग दे दी गई तो, तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो भर्तियां फंस जाएंगी, ज्वाइनिंग नहीं हो पाएगी। ज्वाइनिंग चुनाव के बाद ही होगी। एक प्रक्रिया होती है कि चुनाव आयोग से परमिशन लेने के बाद ज्वाइनिंग कराई जा सकती है, लेकिन सरकार परमिशन लेगी या नहीं लेगी या तो समय बताएगा। साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आम आदमी पार्टी के द्वारा 800 उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की गई है। अब चुनाव नज़दीक आ रहा है, 2022 का बिगुल बज चुका है। तो मैं आपको बता दूं, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता महेंद्र सिंह ने बताया कि जारी की गई सूची में ब्राह्मणों की संख्या 20 है, यानी कि 20 उम्मीदवार ऐसे हैं जो ब्राह्मण हैं, उन्हें टिकट दिया गया है आम आदमी पार्टी के द्वारा। पिछड़ा वर्ग की संख्या 35 है, दलित उम्मीदवार 16 है और मुस्लिम समाज की 5 लोगों को अपना कैंडिडेट बनाया है। तो 20 ब्राह्मण हैं, इसका मतलब है कि 20 ब्राह्मण होने की वजह से बीजेपी को झटका लग सकता है और 5 मुस्लिम होने से बीएसपी और एसपी को झटका लग सकता है। लेकिन सबसे ज़्यादा झटका यहाँ पर बीजेपी को देखने को मिल रहा है। और दलित उम्मीदवार की जहाँ तक बात की जाए तो 16 उम्मीदवारों को उतारा गया है। अब 16 और 20, 36 लोग बीजेपी और बीएसपी को झटका देंगे और 5 ऐसे लोग हैं जो केवल एसपी और बीएसपी को झटका देंगे। तो खेला होने वाला है। अब पश्चिम बंगाल की तरह उत्तर प्रदेश में होगा या कुछ उससे अलग होगा, कौन जीतेगा कौन हारेगा या तो 2022 में पता चलेगा। आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा, इंतज़ार करेंगे तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेट कर वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।